नमस्कार, आप सभी का स्वागत है CG JOBS NEWS पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको छत्तीसगढ़ में भर्तियों के लिए जारी किए गए कुछ नए विज्ञापनों की जानकारी और कुछ नई रोजगार सूचनाएं इस वीडियो के माध्यम से एक एक करके देने वाले हैं। शुरुआत में सबसे पहले आपको जिला बाल संरक्षण इकाई महिला बाल विकास विभाग कोंडागांव छत्तीसगढ़ में जारी किए गए इस विज्ञापन की जानकारी दे रहे हैं। इस भर्ती के संबंध में कल के वीडियो में भी हमने आप सभी को बताया था, लेकिन उसमें हमें आवेदन पत्र का प्रारूप और विस्तृत जानकारियाँ जो है उपलब्ध नहीं हो पाई थी विभाग द्वारा। आज इसकी विस्तृत जानकारी और आवेदन पत्र का प्रारूप जो है उपलब्ध हो गया है। इसके लिए आपको इसको डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में प्राप्त हो जाएगा, जहां से आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे। साथ ही साथ में आपको आवेदन पत्र का प्रारूप भी यहां पर प्राप्त हो जाएगा। तो कोंडागांव महिला बाल विकास विभाग में जो भी यहाँ पर फॉर्म भरना चाहते हैं, इसको जा करके डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं और उसका प्रिंट आउट लेकर के आप जो है फॉर्म यहाँ पर भर सकते हैं। यहाँ पर आपको हम सरसरी तौर पर बताना चाहेंगे, आउटरीच वर्कर के एक पद पर यहाँ पर भर्ती की जा रही है। डाटा एनालिसिस्ट परामर्शदाता के एक पद पर भर्ती की जा रही है। आउटरीच वर्कर के पद पर चयनित अभ्यर्थियों को आठ हज़ार रुपये का वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए किसी भी विषय में आपको ग्रेजुएशन होना जरूरी है। परामर्शदाता के पद पर चयनित अभ्यर्थी को चौदह हज़ार रुपये का वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए समाजशास्त्र, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, सामाजिक विज्ञान में स्नातकोत्तर की उपाधि मांगी गई है। और डाटा एनालिसिस्ट के पद पर चयनित अभ्यर्थी को भी चौदह हज़ार रुपये का वेतनमान और इसके लिए शैक्षणिक योग्यता सांख्यिकी, अर्थशास्त्र, वाणिज्य, गणित अथवा इसके समकक्ष विषय में स्नातक की उपाधि और अन्य सभी में वांछनीय अर्हताएँ जो है मांगी गई हैं। विस्तृत जानकारी के लिए आप इसका अध्ययन जो है कर सकते हैं। दोस्तों, एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय छत्तीसगढ़ में विभिन्न पदों पर बम्पर भर्तियों के लिए विज्ञापन पहले जारी किया गया था। लगभग एक हज़ार के आसपास पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी हुआ था, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन जो है मंगाया गया था। छत्तीसगढ़ राज्य स्तरीय आदिम जाति कल्याण आवासीय और आश्रम शैक्षणिक संस्थान समिति के अंतर्गत में यहाँ पर एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालयों में अंशकालीन तौर पर अतिथि शिक्षकों की भर्तियों के लिए पहले जो है आमंत्रित यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन किया गया था, जिसके लिए यहाँ पर पात्र अभ्यर्थियों से समस्त मूल दस्तावेजों के साथ में ऑनलाइन आवेदन में संलग्न अनुसार अपने ऑनलाइन आवेदन में जो संलग्न किए थे उसके अनुसार यहाँ पर एकीकृत आदिवासी विकास परियोजना सूरजपुर में यहाँ पर विभिन्न तिथियों में यहाँ पर आपके लिए जो है दस्तावेज सत्यापन को आमंत्रित किया गया है। अब यहाँ पर दस्तावेज सत्यापन की प्रक्रिया किस प्रकार से होगी, यहाँ पर कोई डिटेल्स जो है नहीं दिया गया है। केवल यहाँ पर तिथि दे दी गई है सोलह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को टीजीटी विज्ञान और टीजीटी अंग्रेजी विषय के शिक्षकों के लिए प्रातः ग्यारह से तीन बजे तक, सत्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को टीजीटी गणित और टीजीटी हिंदी के शिक्षकों के लिए ग्यारह से तीन बजे तक और अठारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को पीजीटी भौतिकी और टीजीटी सामाजिक विज्ञान के शिक्षकों के लिए ग्यारह बजे से लेकर के तीन बजे तक यहाँ पर जो है शिक्षकीय पदों के लिए अभी दस्तावेज सत्यापन की प्रक्रिया जो है शुरू की जा रही है। जिस वेबसाइट के माध्यम से यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन मंगाया गया था उस वेबसाइट में भी जाकर के हमने देखा है, वहाँ पर अभी कोई मेरिट सूची या फिर कोई और चयनित सूची जो है वहाँ पर जारी नहीं हुई है।
अब किस प्रकार सत्यापन की प्रक्रिया जो है की जाएगी यह अभी कंफर्म नहीं है। हो सकता है कि जिन अभ्यर्थियों को यहाँ पर चयन किया गया हो उन्हें लेटर भेजा गया होगा या फिर ऐसे ही सभी को बुलाया गया है, अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। विस्तृत जानकारी आपको केवल सहायक आयुक्त आदिवासी विकास सूरजपुर से ही प्राप्त हो पाएगी। दोस्तों भर्ती के लिए अगला विज्ञापन मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला राजनांदगांव छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में जारी किया गया है। पूर्व में भी इन पदों पर भर्तियों के लिए पहले विज्ञापन जारी किया गया था, जिसे संशोधित यहाँ पर किया गया है और संशोधित विज्ञापन दो के नाम से इसका प्रकाशन जो है किया गया है। अभ्यर्थी इस पद पर आवेदन करने के लिए 22 फरवरी 2021 तक अपना आवेदन पत्र जो है यहाँ पर भेज पाएंगे। आवेदन करने की अंतिम तिथि 22 फरवरी 2021 शाम साढ़े पाँच बजे तक रखी गई है। अभ्यर्थी मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला राजनांदगांव पुराना जिला अस्पताल गुरुद्वारा के सामने राजनांदगांव के पते पर अपना आवेदन पत्र जो है यहाँ पर भेज पाएंगे। सेकेंड एएनएम के कुल यहाँ पर उनतालीस पदों पर भर्तियाँ की जाएंगी। चयनित अभ्यर्थी को बारह हज़ार रुपये की सैलरी जो यहाँ पर दी जाएगी। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता 12वीं पास और एएनएम का कोर्स होना जरूरी है। साथ ही साथ नर्सिंग काउंसिल में जीवित पंजीयन यहाँ पर मांगा गया है। नर्सिंग ऑफिसर के कुल 21 पद पर भर्ती की जाएगी। सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये चयनित अभ्यर्थी को वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए बीएससी नर्सिंग का कोर्स और छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में जीवित पंजीयन जो है आपके पास होना जरूरी है, या फिर जीएनएम का कोर्स होना चाहिए और छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में जीवित पंजीयन यहाँ पर होना जरूरी है। सीनियर नर्सिंग ऑफिसर के एक पद पर भर्ती की जाएगी। इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये चयनित अभ्यर्थी को वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए एमएससी साइकेट्रिक नर्सिंग या फिर बीएससी नर्सिंग या फिर पीजी डिप्लोमा या फिर बीएससी नर्सिंग रेगुलर मोड में होना जरूरी है और यहाँ पर वर्क का एक्सपीरियंस जो है आपको यहाँ पर मांगा गया है। नर्सिंग ऑफिसर के कुल एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये चयनित अभ्यर्थी को वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए बीएससी नर्सिंग का कोर्स या फिर जीएनएम कोर्स होना जरूरी है। साथ ही साथ नर्सिंग काउंसिल में जीवित पंजीयन भी होना जरूरी है। ओटी टेक्नीशियन के कुल चार पद पर भर्ती की जाएगी। चौदह हज़ार रुपये चयनित अभ्यर्थी को वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए ट्वेल्थ पास होना जरूरी है, बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स के साथ में साथ आपको। और यहाँ पर पैरामेडिकल काउंसिल भी आपको जो है जीवित पंजीयन होना जरूरी है। साथ ही साथ में ओटी टेक्नीशियन में आपको पैरामेडिकल भी होना जरूरी है। फिजियोथेरेपिस्ट के दस पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को अठारह हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता bachelor degree in physiotherapy BPT यहाँ पर मांगी गई है। डेंटल असिस्टेंट के कुल पाँच पद पर भर्ती की जाएगी। चयनित अभ्यर्थी को बारह हज़ार रुपये की सैलरी यहाँ पर दी जाएगी। इसके लिए आपको दसवीं पास होने के साथ साथ में कोई भी डिग्री या फिर डिप्लोमा जो है आपको डेंटल में होना जरूरी है। साथ ही साथ में वर्क का एक्सपीरियंस भी जो है मांगा गया है। मेडिकल ऑफिसर आयुष के कुल दस पदों पर यहाँ पर भर्तियाँ की जाएंगी, जिसमें यहाँ पर चयनित अभ्यर्थी को पच्चीस हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए बी एच एम एस या फिर बी एम एस या फिर बी यू एम एस की डिग्री आपके पास होना ज़रूरी है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत में आपको रजिस्ट्रेशन भी होना ज़रूरी है। ए एन एम के एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को बारह हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए ट्वेल्थ पास और ए एन एम का कोर्स और साथ ही साथ में नर्सिंग काउंसिल में जीवित पंजीयन भी यहाँ पर मांगा गया है। स्टाफ नर्स के कुल ग्यारह पद पर भर्ती की जाएगी। सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये चयनित अभ्यर्थी को वेतन मान दिया जाएगा। इसके लिए बीएससी नर्सिंग या फिर जीएनएम कोर्स होना जरूरी है। साथ ही साथ छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में जीवित पंजीयन भी होना अनिवार्य है। स्टाफ नर्स के कुल सात पद पर भर्ती की जाएगी। चयनित अभ्यर्थी को सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये की सैलरी जो है यहाँ पर दी जाएगी। इसके लिए भी बीएससी नर्सिंग या फिर जीएनएम का कोर्स होना जरूरी है। साथ ही साथ छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में जीवित पंजीयन भी होना अनिवार्य है।
आया बाई के कुल तीन पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को आठ हज़ार आठ सौ रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए केवल 8वीं पास यहाँ पर जो है शैक्षणिक योग्यता रखी गई है। काउंसलर के कुल के कुल चार पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को बारह हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए पीजी डिग्री भी डिप्लोमा इन साइकोलॉजी काउंसलिंग यहाँ पर मांगी गई है, या फिर हेल्थ एजुकेशन, मास कम्युनिकेशन या फिर सोशल साइंस में यहाँ पर आपकी जो है डिप्लो पीजी डिग्री की डिप्लोमा जो है यहाँ पर मांगी गई है। साइकोलॉजिस्ट के एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता एम फिल क्लिनिकल साइकोलॉजी या फिर एम एस सी साइकोलॉजी या फिर एम एस रिहेबिलिटेशन साइकोलॉजी मांगी गई है और दो वर्ष के कार्य करने का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। ऑडियोलॉजिस्ट के एक पद पर भर्ती की जाएगी, पच्चीस हज़ार रुपये चयनित अभ्यर्थी को सैलरी दी जाएगी। इसके लिए bachelor of audiology speech language B A S L P degree course यहाँ पर जो है मांगी गई है। सोशल वर्कर के एक पद पर भर्ती की जाएगी एन एम एच पी के अंतर्गत में और एन टी पी सी के अंतर्गत में भी एक पद पर भर्ती की जाएगी। चयनित अभ्यर्थियों को बाईस हज़ार रुपये की सैलरी जो है यहाँ पर दी जाएगी। इनके लिए शैक्षणिक योग्यता M Phil psychiatric social work, यदि योग्यता ना हो तो मास्टर ऑफ सोशल वर्क के अभ्यर्थियों को भी यहाँ पर चयन जो है किया जाएगा। ई बी एच भी के लिए दो पदों पर चयन किया जाएगा, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को चौदह हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए स्नातक होना जरूरी है या फिर 12वीं पास भी अभ्यर्थी अगर अपना आवेदन पत्र भेज पाएंगे, अगर वे एम पी डब्ल्यू या फिर अन्य ए एन एम कोर्स या अदर कोई कोर्स जो है यहाँ पर किए हैं। टेक्निकल असिस्टेंट ऑडियोमेट्रिक और technical assistant hearing impaired children के एक एक पदों पर यहाँ पर भर्तियाँ की जाएंगी, जिनमें चयनित अभ्यर्थियों को पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये की सैलरी जो है दी जाएगी। इनके लिए शैक्षणिक योग्यता diploma in hearing language and speech D H S L और diploma in training young deaf and hearing handicap, ये डिप्लोमा जो है आपके पास होना ज़रूरी है। हॉस्पिटल अटेंडेंट के कुल दो पदों पर और सैनिटरी अटेंडेंट के कुल दो पदों पर यानी कुल चार पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिनमें चयनित अभ्यर्थियों को आठ हज़ार आठ आठ सौ रुपये की सैलरी जो है दी जाएगी। और दोनों पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता केवल 12वीं पास यहाँ पर रखी गई है, अन्य कोई भी योग्यता जो है नहीं रखी गई है। मेडिकल ऑफिसर ए आर टी के एक पद पर भर्ती की जाएगी, चयनित अभ्यर्थी को पचास हज़ार दी जाएगी। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता छत्तीसगढ़ शासन के शर्तों के अधीन एम बी बी एस की डिप्लोमा डिग्री यहाँ पर जो है मांगी गई है। स्टाफ नर्स के कुल एक पद पर भर्ती की जाएगी ए आर टी के अंतर्गत में, जिनमें तेरह हज़ार रुपये चयनित अभ्यर्थी को वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए छत्तीसगढ़ शासन के नियमानुसार अभ्यर्थी को बी एस सी नर्सिंग या फिर अन्य कोई योग्यता जो यहाँ पर उसकी होनी जरूरी है। ए आर टी काउंसलर के कुल एक पद पर भर्ती की जाएगी, तेरह हज़ार रुपये चयनित अभ्यर्थी को वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए master degree in social work यहाँ पर मांगी गई है और अन्य शैक्षणिक योग्यताएं या वांछनीय योग्यताएं भी यहाँ पर जो है मांगी गई हैं। ए आर टी के लिए लैब टेक्नीशियन में एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें तेरह हज़ार रुपये चयनित अभ्यर्थी को वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए ग्रेजुएट डिप्लोमा मांगी गई है, साथ ही साथ में यहाँ पर पैरामेडिकल कोर्स भी यहाँ पर मांगा गया है। काउंसलर के भी आई सी टी सी के अंतर्गत में एक पद पर भर्ती की जाएगी, चयनित अभ्यर्थी को तेरह हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए post graduate degree diploma psychology, social work, sociology और एंथ्रोपोलॉजी में मांगी गई है और अन्य शैक्षणिक अर्हताएँ भी यहाँ पर मांगी गई हैं। लैब टेक्नीशियन आई सी टी सी के एक पद पर भर्ती की जाएगी, चयनित अभ्यर्थी को भी तेरह हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए ग्रेजुएट डिप्लोमा यहाँ मांगी गई है, साथ ही साथ में आपको लैब टेक्नीशियन का पैरामेडिकल कोर्स जो है होना जरूरी है।
इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर 135 पदों पर बम्पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसकी विस्तृत जानकारी भर्ती के संबंध में शैक्षणिक योग्यताएं, पदों के संबंध में, वेतनमान के संबंध में आपको इस विज्ञापन से प्राप्त हो जाएंगी। समस्त पदों पर आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों की न्यूनतम आयु सीमा 1 जनवरी 2021 की स्थिति में न्यूनतम 18 वर्ष और अधिकतम 64 वर्ष से अधिक यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। भर्ती के संबंध में शेष नियम शर्तें, आवेदन पत्र का प्रारूप और चयन के संबंध में आपको समस्त जानकारी इस विज्ञापन से प्राप्त हो जाएगी। दोस्तों आज की भर्ती के लिए अगली जानकारी छत्तीसगढ़ शासन जनसंपर्क विभाग के शासकीय ऑफिशियल वेबसाइट से हमें प्राप्त हुई है। यहाँ पर बिलासपुर के अंतर्गत में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायकों की नियुक्ति के लिए 22 फरवरी तक आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। इच्छुक अभ्यर्थी एकीकृत बाल विकास परियोजना बिलासपुर शहरी क्षेत्र में रिक्त आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका की नियुक्ति के लिए अपना आवेदन पत्र यहाँ पर भेज पाएंगे। यहाँ प्राप्त जानकारी के अनुसार यहाँ पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के पद के लिए यहाँ पर वार्ड क्रमांक 30 में, 32 में और वार्ड क्रमांक 46 में यहाँ पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के पद जो है जारी किए गए हैं। आंगन वार्ड क्रमांक 41 में, वार्ड क्रमांक 22 में 2 पद और वार्ड क्रमांक 30 के लिए एक पद जो है आंगनबाड़ी सहायिका के लिए रिक्त हैं। अभ्यर्थी 8 फरवरी से लेकर के 22 फरवरी के बीच में अपना आवेदन पत्र महिला बाल विकास विभाग परियोजना शहरी बिलासपुर में अपना आवेदन पत्र जो है जाकर के जमा कर सकते हैं। दोस्तों आज की अगली जानकारी छत्तीसगढ़ शासन जनसंपर्क विभाग के शासकीय ऑफिशियल वेबसाइट से प्राप्त हुई है। यहाँ पर सेना भर्ती रैली का आयोजन दुर्ग में 3 मार्च से आयोजित किया जाएगा। प्राप्त जानकारी के अनुसार यहाँ पर भारतीय थल सेना द्वारा सेना भर्ती रैली का आयोजन दुर्ग जिले में रविशंकर स्टेडियम में 3 मार्च से आयोजित किया जा रहा है। यह भर्ती रैली 12 मार्च तक चलेगी। भर्ती रैली में केवल वे आवेदक ही यहाँ पर भाग ले पाएंगे जिन्होंने पहले यहाँ पर अपना आवेदन पत्र 31 मार्च 2020 तक ऑनलाइन जो है किया है। ऐसे अभ्यर्थी ही यहाँ पर भाग ले पाएंगे जिन्होंने पहले यहाँ पर अपना आवेदन किया चुका है। और 17 फरवरी से 3 मार्च तक अभ्यर्थी website W W W dot join Indian army dot N I C dot in पर जा करके अपना एडमिट कार्ड प्रवेश पत्र यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। भर्ती के दौरान पहुँचने वाले प्रतिभागियों के लिए जिला प्रशासन द्वारा यहाँ पर रहने खाने और आवागमन की सुविधा जो यहाँ पर की जा रही है। तो आज की भर्ती के लिए अगली जानकारी छत्तीसगढ़ शासन जनसंपर्क विभाग के शासकीय ऑफिशियल वेबसाइट से ही प्राप्त की गई है। यहाँ पर धमतरी जिले के अंतर्गत में रोजगार मेला का आयोजन 17, 24 और 27 फरवरी को धमतरी, कुरुद और मगरलोड जनपद पंचायत में किया जा रहा है। यहाँ पर पात्रता रखने वाले सभी निर्माणी निर्माण क्षेत्र के और असंगठित श्रमिकों को रोजगार मेला में उपस्थित होने के लिए श्रम पदाधिकारी ने अपील की है। तो यहाँ पर जिले के रोजगार मेला में संयुक्त रूप से जिला स्वरोजगार मार्गदर्शन केंद्र धमतरी और कौशल विकास प्राधिकरण के द्वारा 17 फरवरी को जनपद पंचायत धमतरी में, 24 फरवरी को कुरुद में और 27 फरवरी को मगरलोड जनपद पंचायत में रोजगार मेला का आयोजन यहाँ पर किया जा रहा है, जिसमें 18 वर्ष से 40 वर्ष के ऐसे इच्छुक निर्माणी और असंगठित श्रमिक जो आयकर की श्रेणी में नहीं आते हैं अपना आवेदन पत्र यहाँ सकते हैं। दोस्तों आज की भर्ती के लिए विज्ञापन छत्तीसगढ़ शासन जनसंपर्क विभाग के शासकीय ऑफिशियल वेबसाइट से ही प्राप्त किया गया है। जिला सुकमा छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में रोजगार कार्यालय सुकमा में 17 फरवरी को प्लेसमेंट कैंप का यहाँ पर आयोजन किया गया है, जिसमें 100 पदों पर भर्तियों की कार्यवाही जो है की जाएगी। जिला कार्यालय परिसर में स्थित रोजगार कार्यालय में तिरुपति इंश्योरेंस सर्विसेज भारतीय जीवन बीमा निगम के लिए यूनिट सुपरवाइजर के 5 पदों पर और इंश्योरेंस एडवाइजर के 100 पदों पर भर्ती 17 फरवरी को प्रातः 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक प्लेसमेंट कैंप के माध्यम से किया जाएगा।
इसके लिए शैक्षणिक योग्यता दसवीं और बारहवीं उत्तीर्ण रखी गई है। निजी क्षेत्र में रोजगार प्राप्त करने के इच्छुक अभ्यर्थी अपने समस्त शैक्षणिक अर्हताओं के साथ में संबंधित तिथि में यहाँ पर प्लेसमेंट कैंप में शामिल हो सकते हैं। दोस्तों, आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताए गए सभी भर्तियों की जानकारियों के लिए पीडीएफ डाउनलोड करने का लिंक और साथ ही साथ में जो भी पोस्ट यहाँ पर बताए गए हैं सभी पोस्ट को पढ़ने के लिए उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्राप्त हो जाएगा, जहाँ से आप उन्हें जा करके डाउनलोड सकते हैं, साथ ही साथ उन पोस्ट को पढ़ भी सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो जरूर लाइक कर दीजिएगा, अपने जरूरतमंद दोस्तों और साथियों के साथ भी वीडियो शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसे अन्य रोजगार समाचार और ढेर सारी जानकारियों के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।